नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel study with BK Dahiya में। आज जो हमारा topic रहेगा वो रहेगा क्लॉक, घड़ी। ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं घड़ी। घड़ी की आकृति आपको पता है भाई, घड़ी की आकृति आज हमारे पास किसी भी प्रकार की हो सकती है, चाहे हमारे पास वो आयत के आकार की हो, चाहे वर्ग के आकार की हो, चाहे त्रिभुज आकार की हो, चाहे वृत्त के आकार की हो। ठीक है, घड़ी की जो आकृति होती है वो भिन्न भिन्न प्रकार की होती है, लेकिन घड़ी के अंदर का जो डायल होता है, घड़ी के अंदर का जो डायल होता है वो हमारे पास रहता है सिर्फ वृत्त के आकार का, या फिर कह सकते हैं कि जो रहेगा वो हमारे पास गोल रहेगा। ठीक है, या फिर हम ये भी आसान शब्दों में ये भी समझ सकते हैं कि घड़ी की जो सुइयां होती हैं वो एक सर्कल में रोटेट करती हैं। ठीक है, तो उसके बाद देखिए सबसे पहले जो इंपॉर्टेंट चीज होती है वो एंगल होता है। ठीक है, तो एंगल से क्वेश्चन पढ़ते हैं, तो एंगल से क्वेश्चन हम पढ़ते हैं आज। सबसे पहले जो रहेगा वो हम देखेंगे कि घंटे वाली सुई क्या क्या एंगल बनाती है, कितने समय में बनाती है, फिर मिनट वाली सुई की बात करेंगे और फिर सेकंड वाली सुई की बात करेंगे। ठीक है, पहले हम जो क्वेश्चन डिस्कस करेंगे वो अलग-अलग सुइयों के आधार पर करेंगे कि कौन सी सुई कितने समय में कितने डिग्री का एंगल बनाती है। ठीक है, तो सबसे पहले हम बात करते हैं घंटे वाली सुई की, यानी हावर हैंड की। हावर हैंड यानी घंटे वाली सुई। तो घंटे वाली सुई की बात करता हूं तो मैं घंटे वाली सुई को आप किसी भी नंबर पे ले सकते हो। ये मेरे पास हावर हैंड है, यानी घंटे वाली सुई है। ठीक है, तो ये घंटे वाली सुई है, ये यहाँ से 12 बजे से चलना प्रारंभ करती है और वापस 12 पे आने पर, यानी 12 से चलना प्रारंभ किया और वापस 12 पे आने पे कितना समय लेती है, 12 घंटे का समय लेती है। ठीक है, और ये इसने पूरा रोटेशन अपना कंप्लीट कर लिया, तो इस सर्कल की वैल्यू मेरे पास कितनी हो जाएगी, 360 डिग्री। यानी मैं कह सकता हूं कि घंटे वाली जो सुई है उसने अपना एक पूरा चक्कर लगाने में कितना समय लिया है, तीन सौ, सॉरी कितना समय लिया है, 12 घंटे का समय लिया है, और एंगल कितना बनाया है, 360 डिग्री का। तो यहां से हमारे पास आ गया कि घंटे वाली सुई है वो 12 घंटे में 360 डिग्री चलती है। ठीक है, हमें चाहिए क्या भाई, एक घंटे में कितना चलेगी, तो एक घंटे में कितना चलेगी भाई, 360 बटे बारह, बारह इस साइड मल्टीप्लाई में इस साइड आएगा तो डिवाइड में कैंसिल हो गया, कितना गया बारह, बारह चौबीस बात या छत्तीस, तीस डिग्री, यानी एक घंटे में कितना चली, 30 डिग्री। अब एक घंटे में 30 डिग्री चली है, एक घंटे को क्या लिख सकता हूं मैं, 60 मिनट, तो 60 मिनट में कितना चली, 30 डिग्री। एक मिनट की वैल्यू चाहिए हमें, तो एक मिनट की वैल्यू कैसे निकालेंगे भाई, 30 और 60 इस साइड मल्टीप्लाई में 30 साइड आके डिवाइड में, तो ये कैंसिल हो जाएगा, क्या बचेगा, एक बटे दो डिग्री। तो हमारे पास दो वैल्यू आज की भाई अब तक, पहली क्या कि घंटे वाली सुई है वो एक घंटे में कितने डिग्री का एंगल बनाती है, 30 डिग्री। दूसरा एक मिनट में कितना डिग्री का एंगल बनाती है, एक बटे दो डिग्री। ठीक है, सेकंड में पूछता नहीं है, यदि सेकंड में पूछे तो भी आप बता सकते हो कि एक मिनट में आधा डिग्री, तो एक मिनट की वैल्यू क्या होती है भाई, साठ सेकंड। भाई एक मिनट और साठ सेकंड बरोबर होती है, तो मैं ये लिख सकता हूं ना कि साठ सेकंड में कितना बनाएगी, एक बटा दो डिग्री, यानी आधा डिग्री। एक सेकंड की वैल्यू चाहिए हमें, तो एक सेकंड में एक बटा दो, साठ इस साइड मल्टीप्लाई में था, इस साइड आएगा तो डिवाइड में कर दो भाई, क्या हो गया एक बटा एक सौ बीस डिग्री। तो सेकंड की भी यदि पूछे तो आप बता सकते हो कि एक सेकंड में कितना बनाएगी, एक बटे एक सौ बीस डिग्री का एंगल बनाएगी भाई। कौन सी सुई, घंटे वाली सुई। ठीक है, तो घंटे वाली सुई के आपके पास तीन एंगल आ चुके हैं। पहला एंगल कि एक घंटे में कितना डिग्री, तीस डिग्री, एक मिनट में एक बटा दो या फिर आधा डिग्री। एक सेकंड की बात करें तो एक सेकंड में एक बटा एक सौ बीस डिग्री। ठीक है, आगे चलते हैं, मिनट वाली सुई की बात करते हैं। अब अब मिनट वाली सुई की यदि हम बात करेंगे तो बात वही है भाई। देखिए अब हमको क्या मानना है कि मेरे पास जो सुई है वो कौन सी है, मिनट एंड है, यानी मिनट वाली सुई है। और यदि मिनट वाली सुई है मेरे पास तो उस सुई को भी आप कहीं पे भी मान सकते हो। ठीक है, मैंने आपकी बार मान लिया कि मेरे पास जो मिनट वाली सुई है वो तीन पर है, ये मेरे पास मिनट वाली सुई हो गई। ठीक है, अब यहां से ये चलना प्रारंभ करती है और वापस ये तीन पर आ जाती है अपना एक चक्कर पूरा करके। अब मिनट वाली सुई है उसने अपना एक चक्कर पूरा कर लिया, या फिर हम कह सकते हैं कि वो कितना चल ली, तीन सौ साठ डिग्री। कितने डिग्री का एंगल बनाया उसने, तीन सौ साठ डिग्री का। और तीन सौ साठ डिग्री का जो एंगल बनाया है उसको बनाने में उसने समय कितना लिया है भाई, आप देख सकते हो कि मिनट वाली सुई है वो अपना एक चक्कर पूरा करती है तो एक घंटा का समय हो जाता है। ठीक है, तो मैं ये कह सकता हूं कि एक आवर में मिनट वाली जो सुई है वो एक घंटे में तीन सौ साठ डिग्री का एंगल बनाती है भाई। ठीक है, और इसी चीज को मैं ये भी लिख सकता हूं कि एक घंटे के स्थान पे मैं क्या लिख लूं, साठ मिनट, क्योंकि साठ मिनट और एक घंटे की वैल्यू क्या होती है, बराबर होती है। तो साठ मिनट में कितना डिग्री का एंगल बनाया, तीन सौ साठ डिग्री का। तो एक मिनट की वैल्यू निकालो यहां से आप, एक मिनट की कैसे निकालोगे, साठ मल्टीप्लाई में, इस साइड आएगा तो डिवाइड में, तो तीन सौ साठ बटे साठ, कैंसिल हो रहा है तो कैंसिल कर देंगे, क्या आ गया, छह डिग्री। ठीक है, मिनट की वैल्यू आपके पास आ चुकी है, सेकंड की निकालोगे तो भाई साठ सेकंड में भी क्या हो जाएगा, एक मिनट की वैल्यू क्या होती है साठ सेकंड, और साठ सेकंड की वैल्यू क्या है छह डिग्री। एक सेकंड की वैल्यू चाहिए तो एक सेकंड की वैल्यू आपके पास क्या आ गई, छह डिग्री बटे साठ, क्योंकि साठ इस साइड मल्टीप्लाई में था तो इस साइड आएगा तो डिवाइड में, कैंसिल कर दो एक बटे दस।
तो आपके पास मिनट वाली जो सुई है वो आपके पास तीन एंगल बना रही है। पहला एंगल एक घंटे की यदि बात करें तो 360 डिग्री आप बता सकते हो, ठीक है। यदि आपके पास पूछे कि बताइए मिनट वाली जो सुई है वो एक मिनट में कितने डिग्री का एंगल बनाएगी, तो एक मिनट में वो कितने डिग्री का एंगल बनाएगी भाई, 6 डिग्री का। और एक सेकंड की यदि बात करें तो एक बटे दस डिग्री का, ठीक है। तो यहां से डायरेक्ट क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं कई बार। क्वेश्चन कैसे पूछा जाएगा कि बताइए मिनट वाली सुई है, आपके पास सुई दे देगा कि कौन सी है, मिनट वाली सुई है। मिनट वाली सुई पांच मिनट में कितने डिग्री का एंगल बनाएगी, ठीक है। एक मिनट में की वैल्यू आपको पता है भाई कितनी है, एक मिनट में छह डिग्री बना रही है, और बात कितने मिनट की हो रही है, पांच मिनट की। तो जितना भी एक मिनट में काम कर रही है उसको पांच से मल्टीप्लाई कर देंगे तो ये क्या आ जाएगा, पांच मिनट की वैल्यू आ जाएगी कितनी, तीस डिग्री, ठीक है। यदि आपसे पूछे कि बताइए दस मिनट में मिनट वाली सुई दस मिनट में कितने डिग्री का एंगल बनाएगी, तो दस गुणा में छह, साठ डिग्री हो गया, ठीक है। यदि सेकंड में पूछता है तो सेकंड में बता दो। पूछेगा बताइए तीस सेकंड में, तीस सेकंड में मिनट वाली सुई कितने डिग्री का एंगल बनाएगी, तो तीस सेकंड की बात हो रही है और एक सेकंड में कितना बनाती है, एक बटे दस डिग्री। कैंसिल कर दो, क्या आ गया, तीन डिग्री। तो आपके पास किसी भी प्रकार का क्वेश्चन पूछे मिनट हैंड से और हावर हैंड से तो आप बता सकते हो, ठीक है। जैसा कि अभी डिस्कस किया था कि घंटे वाले सुई एक घंटे में तीस डिग्री का बनाती है। एग्जामिनर ने पूछा कि बताइए पांच घंटे में घंटे वाली सुई कितने डिग्री का एंगल बनाएगी, ठीक है। अब बात कितने घंटे की हो रही है, पांच घंटे की। एक घंटे में कितना बना रही है, तीस डिग्री, तो तीस को पांच से मल्टीप्लाई कर दो, कितना हो गया, डेढ़ सौ डिग्री, ठीक है। यदि मिनट की बात करें, घंटे वाली सुई एक मिनट में कितने डिग्री का एंगल बनाती है, यही क्वेश्चन पूछ लिया तो आपको पता है भाई कितने डिग्री का बनाती है, आधा डिग्री का बनाती है। पूछ लिया कि बीस मिनट में आवर एंड की बात हो रही है, आवर एंड बीस मिनट में, तो एक मिनट में कितना बनाते हैं भाई, एक बटे दो। बीस मिनट की बात हो रही है, कैंसिल कर दो, कितने डिग्री आ गया, दस डिग्री आ गया, ठीक है। तो आवर एंड और मिनट एंड से हो जाएंगे। अब बात कर लेते हैं इसके साथ साथ सेकंड की भी, ठीक है। सेकंड वाली सुई से इतने इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनते नहीं है, यदि बनता है तो भी आप बता सकते हो। वही बात है। अब हमने क्या माना कि ये जो मेरे पास सुई है वो किसकी है भाई, सेकंड वाली है, ठीक है। किसी भी नंबर पे ले सकते हो आप। तो सेकंड हैंड है जो, वो आप सभी को पता है कि यदि वो किसी भी नंबर पे है और वापस उसी नंबर पे आने के लिए उसको कितना समय लगता है भाई, एक मिनट। तो एक मिनट में सेकंड वाली सुई कितने डिग्री का एंगल बनाती है, तीन सौ साठ डिग्री का।
एक मिनट की वैल्यू क्या होती है भाई, 60 सेकंड होती है। ठीक है, 60 सेकंड में कह सकता हूँ कितने डिग्री का एंगल बनाएगी, 360 डिग्री का। यदि 60 सेकंड में 360 डिग्री का बना रही है तो एक सेकंड में कितना बनाएगी, तो एक सेकंड की वैल्यू मेरे पास यहाँ से आ जाएगी एक सेकंड बरोबर तीन सौ साठ बटे साठ, और कितना आ गया ये भाई, काटेंगे तो 6 डिग्री। यानी सेकंड वाली सुई सिर्फ एक ही एंगल बनाती है, वो क्या बनाती है एक सेकंड में 6 डिग्री का। और एक मिनट की बात करें तो पूरा चक्कर हो जाएगा 360 डिग्री का। ठीक है, नेक्स्ट जो हमारे पास क्वेश्चन बनता है क्लॉक से, वो बनता है एंगल से। और एंगल से क्वेश्चन क्या बनता है, तीन क्वेश्चन बनते हैं जो हमारे पास डायरेक्ट पूछे जाते हैं। तो पहला जो क्वेश्चन बनता है वो 90 डिग्री से बनता है, एक 0 डिग्री से और एक 180 डिग्री से। तो पहले हम बात करते हैं 90 डिग्री की। तो आपके पास 90 डिग्री के जो नाम होते हैं वो क्या क्या मिल सकते हैं, एक तो मिल सकता है 90 डिग्री का एंगल बताइए, एक मिल सकता है राइट एंगल, या फिर कह दे कि समकोण, या फिर घड़ी में एक चीज और कह सकता है कि बताइए घड़ी की दोनों सुइयों के मध्य जब भी 15 मिनट का अंतर होगा ना, तब भी आपके पास जो एंगल बनेगा वो क्या बनेगा, 90 डिग्री का ही बनेगा। ठीक है, तो बात करते हैं 90 डिग्री एंगल की। तो क्वेश्चन बनेगा वो ये बनेगा कि बताइए 90 डिग्री का जो एंगल है वो एक घंटे में कितनी बार बनेगा। आपके पास मान लो कि 12 से 1 के बीच में एक घंटा हो गया, इस एक घंटे के दौरान 90 डिग्री का जो एंगल है वो कितनी बार बनेगा, या 1 से 2 के मध्य, या फिर 11 से 12 के मध्य, या फिर 7 से 8 के मध्य। ठीक है, तो पूछेगा कि बताइए 90 डिग्री का एंगल एक घंटे में कितनी बार बनता है। तो आप सभी को पता है कि भाई 90 डिग्री का जो एंगल है ना वो एक घंटे में 2 बार बनता है। ठीक है, अब पूछेगा कि बताइए 12 घंटे में कितनी बार बनता है। ठीक है, अब 12 घंटे में आप क्या कहोगे सर, एक घंटे में यदि 2 बार बन रहा है तो 12 घंटे में कितनी बार बनना चाहिए, 24 बार बनना चाहिए। लेकिन 24 बार नहीं बनता है, कितनी बार बनता है भाई, 22 बार बनता है। ठीक है, 90 डिग्री का जो एंगल रहेगा वो एक घंटे में 2 बार बनेगा, लेकिन 12 घंटे में कितनी बार बनेगा, 22 बार बनेगा। ठीक है, अब क्वेश्चन यहीं से बनता है कि सर 12 घंटे में 24 बार बनना चाहिए था, लेकिन बना कितनी बार, 22 बार। अब 22 बार बना है तो ये क्यों बना है, और जो हमारे पास दो एंगल कम हुए हैं वो कौन सा समय है जहां पे एंगल हमारे पास कम हुए हैं। तो क्वेश्चन यही पूछा जाता है कि 12 घंटे में 22 बार बनता है, जो एक घंटे में 2 बार बनता है लेकिन 12 घंटे में 22 बार। तो जो आपके पास दो एंगल कम हुए हैं वो समय पूछेगा कि कौन से समय में कम हुए हैं। तो आप ध्यान रखना, रटने की बात नहीं है, आपके पास जिस भी समय पे आपके पास परफेक्ट 90 डिग्री का एंगल बनता है ना, वही समय उसके कम होने का कारण होता है। जैसे कि मैं कहूं कि आपने देखा भी होगा घड़ी में, जब घड़ी में समय होता है मेरे पास 3 बजे का, तीन बजे का समय है भाई, मिनट वाली सुई किस पे रहेगी, बारह पे, आवर वाली सुई तीन पे। तो ये मेरे पास समय है फिक्स तीन बजे का, और तीन बजे का समय है तो ये एंगल आपके पास दिखाई दे रहा होगा कितने डिग्री का है, समकोण एंगल यानी नब्बे डिग्री का एंगल है। तो यही आपके पास समय रहेगा जहां पे आपके पास जो एंगल है वो कम होता है भाई, इससे एक घंटा आगे और इससे एक घंटा पीछे। यहाँ पे आपके पास घंटे कितने हो गए भाई, दो से चार, ठीक है, कितने घंटे हो गए, दो घंटे हो गए। लेकिन यहाँ पे एंगल जो बनेगा वो कितनी बार बनेगा, तीन बार बनेगा, ठीक है। क्यों बनेगा, क्योंकि दो से तीन के मध्य, ध्यान से सुनना मैं क्या बोल रहा हूं, मैंने बोला कि दो से तीन के मध्य एक बार बनेगा, ठीक है, तीन से चार के मध्य एक बार बनेगा, ठीक है, दो से तीन के मध्य एक बार और तीन से चार के मध्य एक बार, और एक जो बना है वो फिक्स कितने बजे बना है भाई, तीन बजे बना है, ठीक है, यानी दो से तीन के मध्य एक, तीन से चार के मध्य एक और एक फिक्स तीन बजे। तो टोटल एंगल आपके पास कितनी बार बना भाई, तीन बार ही तो बना है, तो एक एंगल यहां से कम हुआ है, ठीक है भाई। दो घंटे में कितनी बार बनना चाहिए था, चार बार बनना चाहिए था, बना कितनी बार, तीन बार, ठीक है। वो एक एंगल, अब आपको दूसरा समय पता है कि सर एक समय ऐसा होता है कि फिक्स नौ बजे का होता है, ठीक है। यहां पे भी आपके पास कितने डिग्री का एंगल बनता है भाई, नब्बे डिग्री का एंगल बनता है, ठीक है। यहां पे भी आपके पास नब्बे डिग्री का एंगल बनता है, तो वही बात है, इससे एक घंटा नीचे एक घंटा ऊपर, यानी आठ से दस बजे का समय रहेगा, घंटे रहेंगे आपके पास दो, और एंगल आपके पास कितनी बार बनेगा, तीन बार बनेगा भाई। यहाँ भी क्या हो गया, एक एंगल आपके पास कम हो गया है। अब वही बात है यहाँ भी भाई, आठ से नौ के मध्य एक, नौ से दस के मध्य एक और एक नौ बजे, तीन बार एंगल बनता है आपके पास नब्बे डिग्री का। तो यहाँ भी आपके पास कितनी बार बना, तीन बार, ठीक है। यदि पूछे कि चौबीस घंटे में, तो चौबीस घंटे में चौवालीस बार बनता है, ठीक है। तो यहां से आपके पास हो जाएगा भाई एक घंटे में दो बार, बारह घंटे में, बारह घंटे में बाईस बार और चौबीस घंटे में चौवालीस बार, ठीक है। आगे देखिए, देखो भाई अभी जो आपको बताया है वो एक बार आपको प्रैक्टिकल भी दिखा देते हैं। हमने क्या बताया कि प्रत्येक घंटे में जो एंगल है वो दो बार बनता है, ठीक है। तो आप कोई भी समय ले सकते हो, जैसे कि मैंने समय लिया है अभी, मैंने समय ले लिया अभी पांच बजे का, ये मेरे पास पांच बजे का समय हुआ है। अब पांच से छह बजे चलूंगा तो मेरे पास एक घंटे में दो बार एंगल बनेगा। मैंने जैसे जैसे चलना स्टार्ट किया तो ये आप देख रहे हो कि ये जो मेरे पास जो एंगल हो गया वो लगभग नब्बे डिग्री का हो गया, ठीक है। तो एक बार बन चुका एंगल भाई। अब दूसरी बार देखना, अब ये जो मेरे पास समय है, ये देखो अभी छह नहीं बजे हैं, पाँच बजकर पैंतालीस मिनट हुई हैं, तो यहाँ पे मेरे पास जो एंगल है वो लगभग नब्बे डिग्री का हो गया, ठीक है। तो एक घंटे में कितनी बार बना, दो बार बना है, ठीक है। तो एक घंटे में दो बार बन चुका, लेकिन आपके पास दो समय ऐसे कौन से बताएं भाई, एक से दो से चार और एक आठ से दस। तो देखो मैंने समय लिया है अब आठ बजे का, आठ बजे का समय ये नब्बे डिग्री एंगल नहीं है मेरे पास, ठीक है। अब जैसे जैसे मैं आगे चलता जाऊंगा तो मेरे पास ये एंगल बनेगा लगभग यहाँ पे, ये मेरे पास एंगल हो गया नब्बे डिग्री का। भाई आठ से नौ का समय है, एक बार बना है अब तक। अब अगली बार देखो, अगली बार जो एंगल बनेगा वो आठ से, ये सही फिक्स कितने बजे बना है, नौ बजे बना है, ठीक है। ये फिक्स नौ बजे कितनी बार बना, नब्बे डिग्री का। तो मैंने क्या बताया था, आठ से नौ के मध्य एक बार, एक कितनी बार बनेगा, नौ बजे बनेगा। और तीसरा जो एंगल है वो कब बनेगा, नौ से दस के मध्य। अब आगे देखिए, अब यहां से चलते जाएंगे, नहीं बनेगा नब्बे डिग्री का एंगल। अब देखना आपके पास लगभग इस समय पे आपके पास नब्बे डिग्री का एंगल बना है। तो ये समय क्या भाई, नौ से दस का समय है, नब्बे डिग्री का एंगल एक बार बना है अब तक। अब आगे देखना बनता है या नहीं बनता है, भाई हमने चला, ये कम होता गया, ये कम होता गया, ये कम होता गया, अब तक देखो दस बज चुके हैं, लेकिन मेरे पास नब्बे डिग्री का एंगल नहीं बना। ये लगभग मेरे पास जो एंगल है वो साठ डिग्री के लगभग है। अब आगे चलोगे तब बनेगा, लेकिन ये समय क्या हो जाएगा, दस से ग्यारह के बीच में आएगा, ठीक है। तो आशा करता हूं कि आपको ये बात समझ में आई होगी अच्छे से, ठीक है। तो एक घंटे में दो बार, बारह घंटे में बाईस बार और चौबीस घंटे में चौवालीस बार बनता है नब्बे डिग्री का एंगल, ठीक है। नेक्स्ट पूछा जाता है आपके पास एक सौ अस्सी डिग्री का। तो एक सौ अस्सी डिग्री के क्या क्या नाम होते हैं भाई, पहला तो हो गया एक सौ अस्सी डिग्री, ठीक है। उसके बाद एक सौ अस्सी डिग्री को क्या कह सकते हैं कि दोनों सुई, दोनों सुई क्या हो गई, विपरीत दिशा में हो, यानी एक सुई यदि उत्तर दिशा की ओर है और तो दूसरी सुई किस दिशा की ओर हो, दक्षिण दिशा की ओर हो, या फिर एक सुई पूर्व दिशा की ओर तो दूसरी सुई पश्चिम दिशा की ओर हो, या फिर कह सकते हैं कि आपके पास जो मिनट का अंतराल है ना, वो कितने मिनट का अंतराल होना चाहिए, तीस मिनट का अंतराल होना चाहिए, या फिर घड़ी की सुइयां क्या हो गई, एक सीधी रेखा में हो, ठीक है। तो ये एक सौ अस्सी डिग्री के आपके पास क्या है, नाम है, ठीक है। अब बात करते हैं एक सौ अस्सी डिग्री का जो एंगल है वो एक घंटे में कितनी बार बनता है। तो वही बात भाई, एक सौ अस्सी डिग्री का एंगल है वो एक घंटे में बनता है आपके पास एक बार, ठीक है। एक घंटे में एक बार, तो बारह घंटे में कितनी बार बनना चाहिए था, बारह बार बनना चाहिए था, लेकिन बारह बार ये बनता नहीं है। कितनी बार बनता है भाई, ग्यारह बार बनता है। अब इसमें भी सेम बात है भाई, ग्यारह बार बनता है तो एक बार जो कम हुआ है वो समय कौन सा है, ठीक है।
तो वो जो समय है आपके पास अभी बताया था कि कोई भी एंगल यदि कम होता है तो जो एंगल जितने समय पे फिक्स बनता है ना वही उसका कम होने का कारण होता है। तो आप सभी को पता है कि मेरे पास जो है 180 डिग्री का जो एंगल है वो फिक्स मेरे पास बनता है, वो कितने बजे बनता है भाई, 6 बजे बनता है। ठीक है, तो 6 बजे बनता है तो कम होता है वो कौन से 2 घंटे हो जाएंगे भाई, 5 से 7। इन 2 घंटों में मेरे पास जो एंगल बनेगा वो एक बार बनेगा भाई। ठीक है, एक बार बनेगा, वो समय कौन सा रहेगा आपके पास, फिक्स 6 बजे का। ठीक है, ना तो 5 से 6 के मध्य बनेगा, न ही 6 के 7 के मध्य बनेगा। जो आपके पास जो एंगल बनेगा 180 डिग्री का वो फिक्स 6 बजे बनेगा। इसी के कारण क्या होता है कि 2 घंटों में एक बार एंगल बनता है, जिसकी वजह से 12 घंटों में एंगल जो आपके पास बना वो कितनी बार बना, 11 बार बना। और यदि पूछे कि 24 घंटों में, तो 24 घंटों में कितनी बार बनेगा भाई, 12 घंटों में 11 बार, 24 घंटों में 22 बार। तो ये ध्यान रखना आपके पास कि 180 डिग्री का जो एंगल होता है वो आपके पास इस समय भी बनता है। देखिए आप एक बार एक बार प्रैक्टिकल देख लीजिए इसका भी। हमारे पास जो समय है वो 10 बजे का है, 180 डिग्री का एंगल हमें चाहिए, तो 180 डिग्री का एंगल लगभग आपके पास, आप देखिए दोनों जो सुइयां हैं वो एक सीधी रेखा में आ चुकी हैं, और सीधी रेखा में आ चुकी हैं तो ये आपके पास जो एंगल बन रहा है वो क्या बन रहा है, 180 डिग्री का बन रहा है। लेकिन हमने समय क्या बताया भाई, 5 से 7 का। इन 2 घंटों में आपके पास जो एंगल बनता है वो कितने डिग्री का बनता है भाई, 180 डिग्री का क्या बार बनता है, सिर्फ एक बार बनता है। तो देखिए मैंने समय लिया है, अब आपके पास लगभग ये करेक्ट टाइम हो गया आपके पास 5 बजे का, ये 5 बजे का समय हो गया भाई। ये 180 डिग्री का एंगल नहीं है अब पूरा, ठीक है। अब यहां से चलना स्टार्ट करेंगे, 180 डिग्री का एंगल नहीं बनेगा। यहां से चलना स्टार्ट किया, ये सुई घूम के आ गई, और अब आपके पास आके ये कितने डिग्री का एंगल बना है भाई, 180 डिग्री का एंगल बना है, ठीक है। यानी 5 से 6 के बीच में आपके पास एक भी 180 डिग्री का एंगल नहीं बना, एक बना है वो 6 बजे बना है। अब 6 से चलना स्टार्ट करेंगे 7 पे, देखो आपके पास एक भी 180 डिग्री का एंगल नहीं बनेगा, क्योंकि ये घंटे में सिर्फ एक बार ही बनता है, और ये आपके पास समय हो गया 7 बजे का, ठीक है, नहीं बना। यानी 5 से 7 बजे के मध्य आपके पास 180 डिग्री का जो एंगल है वो कितनी बार बना है, एक बार बना है, ठीक है। आगे देखिए 0 डिग्री का, ठीक, देखिए 0 डिग्री के नाम क्या क्या होते हैं। पहले तो 0 डिग्री कहे या फिर कहे कि दोनों सुइयों के मध्य 0 मिनट का अंतर हो, ठीक है, या फिर कहें कि घड़ी की दोनों सुइयां समान दिशा में हो। घड़ी की दोनों सुइयां जब किसी भी समान दिशा में होंगी तो भी आपके पास जो एंगल बनेगा वो क्या बनेगा, 0 डिग्री का ही बनेगा। या फिर कह दे अतिव्यापन, या फिर कह दे ओवरलैपिंग, इंग्लिश में बोलेंगे ओवरलैपिंग, ठीक है। तो ये आपके पास जो नाम होते हैं वो 0 डिग्री के होते हैं, ठीक है। या फिर घड़ी की दोनों सुइयां ऊपर नीचे होना, ठीक है, जीरो डिग्री का एक और नाम होता है, वो क्या होता है भाई, 360 डिग्री बोल देता है कई बार इसको, 360 डिग्री या फिर जीरो डिग्री, एक ही बात होती है। क्योंकि 360 की यदि हम बात करेंगे तो किसी भी समय पे चलना प्रारंभ करती है और वापस उसी समय पे आ जाएगी, तो भी क्या होगी, घड़ी की दोनों सुइयां ऊपर नीचे हो जाएंगी, यानी जीरो डिग्री और 360 डिग्री का कोण हमेशा एक साथ बनता है। ठीक है, अब जीरो डिग्री की यदि हम बात कर रहे हैं तो आपको पता होना चाहिए कि एक घंटे में ये जो एंगल है वो एक बार बनता है भाई। ठीक है, एक घंटे में एक बार, लेकिन 12 घंटे में 12 बार ना बन के कितनी बार बनेगा, 11 बार बनेगा भाई। ठीक है, और 24 घंटे में 22 बार। ठीक है, अब देखिए 12 घंटे में 11 बार बनता है ये। ठीक है, तो अब जो कम होता है वो कौन सा समय है, आप सभी को पता है कि सर जब 12 बजते हैं, जब घड़ी की दोनों सुइयां समान दिशा में होती हैं या फिर कहते हैं कि ऊपर नीचे होती, भाई 12 बजे का समय होता है जब हमारे पास सुइयां ऐसी होती हैं। ठीक है, तो ये मेरे पास समय होता है 12 बजे का, और यही समय क्या होता है कि हमारे पास जो एंगल कम हुआ है वो इसी समय के कारण हुआ है। ठीक है, इसी समय के कारण, यानी 11 से 1 बजे, यानी 11 से 1, इन दो घंटों में आपके पास जो एंगल बनता है वो एक बार बनता है। ठीक है, इसमें भी सेम बात है भाई, ना तो 11 से 12 के मध्य बनता है, ना ही 12 के 1 के मध्य बनता है, सिर्फ 12 बजे, फिक्स 12 बजे बनता है एक बार। ठीक है, देखिए जैसे कि मेरे पास समय है अब ये 8 बजे का है, 8 बजे का समय ले लेता हूं मैं, ये मेरे पास 8 बजे का समय है। ठीक है, हर एक घंटे में एक बार बनेगा, तो 8 से 9 के मध्य भी क्या कितनी बार बनेगा, एक बार बनेगा। ये आठ, 8 से 9 का समय लेंगे तो ये देखो घड़ी की दोनों सुइयां ऊपर नीचे हो गई, ये हो गई आपके पास, ये 0 डिग्री का एंगल हो गया। ठीक है, तो 8 से 9 के मध्य एक बार बन चुका, ये 9 बज गया, एक बार ही एंगल बना है। ठीक है, अब आपको क्या बताया है कि जो 11 बजे का समय रहेगा ना, ये आपके पास 11 बजे का समय है, 11 से 12 बीच में एक बार भी नहीं बनेगा। तो 11 बजे से चलना स्टार्ट किया हमने, ये चले हम देखो बना कहीं भी नहीं बना, अब ये बनेगा 12 बजे। ये जो समय आपके पास ये फिक्स 12 बजे का है, यानी हम कह सकते हैं कि 11 से 12 के मध्य हमारे पास एक बार भी एंगल नहीं बना, एक बार बना है वो कब बना है, 12 बजे बना है। अब देखो 12 से 1, अब 1 पे चलेंगे, देखो ये चलना स्टार्ट हुआ, नहीं बना, अभी अभी भी नहीं बना, और ये आपके पास 1 बज चुका है, 1 बज चुका है, यानी 12 से बारह से 1 के मध्य भी आपके पास एक बार भी एंगल नहीं बना। अब जो एंगल बनेगा वो एक बजकर और लगभग 6 मिनट के समथिंग बनेगा, तो ये काउंट होगा 1 से 2 के मध्य। अब 1 से 2 के मध्य एक बार बन चुका है, एक बार ही बनेगा, अब 2 बजे तक एक भी एंगल नहीं बनेगा। ठीक है, तो आशा करता हूं आपको video पसंद आए होंगी, एंगल अच्छे से समझ में आए होंगे। ठीक है, आगे हम क्लॉक के एंगल और टाइम निकालना करेंगे, जिसमें आपको बेसिक भी बताया जाएगा और पूरा topic आपको एक ही trick में करवाया जाएगा। ठीक है, यदि video पसंद आए तो लाइक करना। धन्यवाद।